Hello guys, welcome back to my new video. में बात करेंगे हम bank nifty के बारे में, because bank nifty की क्लोजिंग आई है बहुत ही शानदार, जिसका हम कर रहे थे इंतजार। आज के दिन bank nifty 600 पॉइंट के आसपास ऊपर क्लोज किया ऑलमोस्ट 44,566 पे एंड हाई मारा 44,600 के ऊपर का। आज के दिन सबने अच्छा पैसा बनाया है, लेकिन आज सबसे ज़्यादा पैसा उसने बनाया होगा जिसने आज होल्ड किया होगा, जिसकी होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी होगी ना, उसने आज bank nifty में फाड़ दिया होगा। Because हमने आपको बहुत ही शानदार लेवल दिए थे, वहाँ से मार्केट नीचे आया ही नहीं, वन डायरेक्शन ऊपर चला गया, then sideways, फिर ऊपर चला गया, then sideways. तो लोगों को बाद में अच्छी एंट्री मिली नहीं होगी, क्योंकि मार्केट जिस तरीके से भाग रहा था ना, तो कहीं ना कहीं वो एक डर का माहौल भी बना रहा था कि कहीं गिर ना जाए, कहीं ऐसा ना हो जाए कि आप लोग बाय करो और वहीं से मार्केट हमारा फॉल कर जाए। तो उस चक्कर में लोगों ने फियर की वजह से पोजीशंस ली भी होंगी तो जल्दी जल्दी काटी होंगी। चलिए आज का प्रॉफिट आपको बता देते हैं भैया, आज हमने कितना पैसा बनाया। और आज बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़ आपको समझाने वाला हूं, तो उसके लिए आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। देखिए bank nifty में मैंने आपको जो अपसाइड के टारगेट दिए थे, क्या दिए थे, 44,100, 200, 250, 300, 400, सारे टारगेट अचीव एंड मार्केट इसको तोड़ के ऊपर चला गया। आपको ट्रेड दिया था 44,100 के ऊपर प्लान करने के लिए एंड 44,000 के नीचे प्लान करने के लिए। 44,000 के नीचे मार्केट गया नहीं, 44,000 के 100 के ऊपर 500 पॉइंट और एक्स्ट्रा मिले। प्रॉफिट 399, 1500, 357, 1200, 1700, 4000, 1700, 2000, 1700। उसके बाद ये कुछ समझाया था मैंने आप लोगों को। उसके बाद 4600, उसके बाद 3500, 3575, 2200, 1500, 1300, ये सारा प्रॉफिट 1 लाख। ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया कि जब भी आप अपनी गलत ट्रेड को होल्ड करते हैं तो आप बड़े लॉसेस कर लेते हैं। इसके ऊपर पूरा मैंने मैसेज आपको ड्रॉप किया है, एक बार पढ़ने का कष्ट जरूर करो। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। देखो इतना बड़ा मैंने मैसेज लिखा है। ये सेम पोजीशन कल के दिन 55,000 प्रॉफिट में थी एंड सेम पोजीशन आज के दिन 2 लाख लॉस में है। क्यों है उसके पीछे मैंने सब कुछ लिखा है, एक बार ज़रूर पढ़ लेना, आपके काम आएगा। उसके अलावा प्रॉफिट और 348, 5000, 200, 900, 8000। उसके बाद ये थ्री पी एम ट्रेड बहुत ही धांसू गया हमारा बैंक में। हमने बोला था 44,520 के ऊपर, वहाँ से हमें 100 पॉइंट का ट्रेड मिला और ये हमारे मेंबर्स के लिए था। अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हो मुझे तो यहाँ पर नंबर दिया है टेलीग्राम पर, आप ज्वाइन करने के लिए मैसेज कर सकते हैं। और उसके बाद एक ये लास्ट, इसमें टोटल प्रॉफिट ऑलमोस्ट 6000 का है। बस इतना था आज का हमारा ज़बरदस्त प्रॉफिट। अब बात करेंगे कल की, कल क्या हो सकता है, क्या मार्केट कल और रैली करेगा या फिर मार्केट कल आपको एक फॉल दिखा सकता है। जिस तरीके से आज मार्केट भागा है, क्या कल मार्केट गिरेगा, इसके बारे में बात करेंगे। और प्रीमियम के चार्ट को कैसे रीड करना है, किस तरीके से आप कॉल टिप्स के चक्कर में ना पड़े, उस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग कॉल टिप्स के चक्कर में पड़े रहते हैं, वो खुद से सीखना नहीं चाहते हैं और कुछ को तो पता ही नहीं है कि कैसे बाय और सेल करने हैं, कैसे टारगेट लगाने हैं, कैसे एसएल लगाना है, तो उसके बारे में भी मैं बात करूंगा। तो चलिए, मार्केट ने आज काफ़ी अच्छी आपको ओपनिंग दी। ओपनिंग के बाद मैंने जो लेवल दिया वहाँ से मार्केट बहुत ही शानदार गया।
44,100 का लेवल हमारा, एक सेकंड में बता देता हूँ, 44,100 का लेवल ये था। इसको जब हमने निकाला, अरे यार अच्छी लाइन, लाइन अच्छी बननी चाहिए। ये जो हमारा, अरे सॉरी गाइज, लाइन अच्छी नहीं बनेगी तो मैं समझा कैसे पाऊँगा आप लोगों को। 44,100 का लेवल हमारा ये था, यहाँ से हमारा मार्केट अप गया, अप गया 44,300, then market sideways हुआ, देन वापस से अप गया और मार्केट ने अच्छी क्लोजिंग की। अब देखो इसमें प्रॉब्लम क्या हुई होगी वो मैं आप लोग को बताता हूँ। देखो मार्केट अप गया, मार्केट साइडवेज हुआ, मार्केट फिर अप गया, मार्केट फिर साइडवेज हुआ। एक सेकंड ना, ये मैंने 15 मिनट की कैंडल ली है, इसको मैं 5 मिनट की कैंडल पे करता हूँ क्योंकि ज़्यादातर लोग वहीं पर फंसते हैं या फिर अपने बड़े प्रॉफिट नहीं बना पाते हैं, छोटे प्रॉफिट ले लेके एग्जिट करते हैं। तो एक सेकंड दो मुझे बस, अब ठीक है, ओके नाइस। अब हम इसको देखेंगे थोड़ा और समझेंगे ताकि आपको कल के लिए एक अच्छा व्यू मिल पाए। तो 44,100 का लेवल हमारा कहीं पर ये है जिसको हमने निकाला, हम इसके ऊपर ही रहे और उसके बाद हमने टारगेट दिया 44,300 का। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुई वो बताता हूँ। मार्केट यहाँ पर हो गया साइडवेज, ठीक है, यहाँ पर एक ही कैंडल में आपको अच्छा खासा 50-60 पॉइंट का टारगेट मिला, लेकिन मार्केट ये साइडवेज मार्केट है, जिसने इसमें होल्ड किया होगा उसने ही पैसा यहाँ पर बनाया होगा। लेकिन फिर क्या हुआ, मार्केट भागा, आप यहाँ तो एंट्री कर नहीं पाए होगे क्योंकि बहुत तेज़ी से भाग गया, आपने एंट्री की होगी यहाँ पर अप साइड पे पहुँच के मार्केट फिर साइडवेज हो गया, मार्केट प्रीमियम फिर से डिके होने लगा, आपने फिर से अपना एसएल बुक किया होगा, मार्केट फिर एक कैंडल में भागा, फिर यहाँ पर साइडवेज हो गया, फिर नीचे चला गया, तो आपने यहाँ पर भी लॉस किया होगा। एक, एक अच्छे सिनेरियो में देखें तो मार्केट अपसाइड गया है, लेकिन ऑप्शन बायर क्या यहाँ पर बाय करके बैठा है, वो क्वेश्चन है, ठीक है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग क्या होते हैं, थोड़ा भी बढ़ जाता है प्रॉफिट बुक, थोड़ा भी गिर जाता है लॉस बुक, और कुछ तो ऐसे होते हैं कि जब मार्केट प्रॉफिट दे रहा होता है उसको लेते नहीं है, यानी कि जल्दी एग्जिट कर लेते हैं, और जब लॉस कर रहा होता है यानी कि गिर रहा होता है तो उसको होल्ड करके बैठे रहते हैं। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम मेरे को लगता है। तो मार्केट ने मूव अच्छा दिया है लेकिन सबने पैसा बनाया है ऐसा मुझे नहीं लगता है कि आज के दिन सबने पैसा बनाया है। चलिए थोड़ा सा प्रीमियम के चार्ट पर और देख लेते हैं, आपको रियलिटी चेक कराते हैं कि प्रीमियम आज का किस तरीके से बढ़ा था। ओके, तो ये हम आ गए अपने धन के चार्ट के ऊपर, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी लगा रखा है। एक बात आप कान खोल के सुन लीजिए, अगर आप लोग काम कर रहे हो, अगर आपको काम करना है तो प्रीमियम अच्छा चुना करो। प्रीमियम अगर अच्छा नहीं लोगे तो फिर आपको लॉसेस झेलने पड़ेंगे। क्यों बताऊंगा अभी। सो, हमने यहाँ पर लगा रखा है bank nifty का चार्ट आज के पूरे दिन का, और हमने लगा रखा है अपना फोर्टी।
4300 का कॉल, ठीक है। यानी कि मार्केट आज ऊपर गया है तो हमने कॉल का ही प्रीमियम यहाँ पर लगा रखा है, यानी कि स्ट्राइक प्राइस। ओके, अब टाइमिंग और देख लेते हैं आज की। ये रही हमारी टाइमिंग जो आपको देखने को मिल रही है कि सुबह से हमारा मार्केट किस तरीके से चला है। तो क्या ऐसा है कि जब हमारा मार्केट अपसाइड जा रहा है तो हमारा प्रीमियम भी अपसाइड जा रहा है, या फिर कहीं पर कभी-कभी झोल होता है? वो झोल आपको समझना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर आप समझोगे नहीं तो सीखोगे नहीं। देखिए मार्केट यहाँ पर हुआ साइडवेज, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। ये बॉक्स देखो, मार्केट में यहाँ पर प्रीमियम में हुआ डिके, ठीक है, आप खुद समझिए इस चीज़ को। देन एक अच्छा प्रीमियम में मूव आया, एक अच्छा हमारे मार्केट ने भी मूव दिया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद मार्केट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा थोड़ा साइडवेज, लेकिन प्रीमियम आपको देखने को मिलेगा ड्रॉप, समझ रहे हो। तो अगर आप यहाँ पर होल्ड कर रहे हो लेकिन प्रीमियम आपका ड्रॉप करता जा रहा है, तो फिर यहाँ पर अपना एसएल लेके निकलोगे या फिर लॉस करोगे। क्यों? क्योंकि आप प्रीमियम के चार्ट को नहीं देख रहे हो। आप देखो निफ्टी बैंक तो हमारा साइडवेज है, ये साइडवेज है, ठीक है। मैंने अगर आपको बोला forty three, forty four thousand three hundred पे बाय करना है, तो आप एक बार यहाँ पर नज़र मारिए, ये थर्ड कैंडल है, ये, ये वाली कैंडल देखो और ये वाली कैंडल देखो। अगर आप लोगों ने यहाँ पर कहीं इस कैंडल के हाफ पे भी बाय किया, यानी कि यहाँ कहीं भी बाय किया है, तो यहाँ से जो प्रीमियम है ये रहा, कहाँ तक आ गए हम, 155 के आसपास तक आ गए। लेकिन यहाँ पर बात करें तो हम वहीं कहीं पे घूम रहे हैं ना, समझे। तो प्रीमियम डिके बहुत ज़्यादा होता है। चलो एक और एग्जांपल लो, ये देखो यहाँ पर मार्केट साइडवेज टू अप है, साइडवेज टू अप है, लेकिन ये देखो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, प्रीमियम डाउन, यानी कि मार्केट जब यहाँ पर ऊपर की तरफ जा रहा है तो यहाँ पे प्रीमियम नीचे की तरफ जा रहा है। तो भैया ये चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी, तभी आप पैसा बना पाओगे। यहाँ पर देखो जब फर्स्ट टाइम मार्केट ने 44,000 हिट किया है तो प्रीमियम क्या है, 240 के आसपास का ये एरिया पे। दोबारा जब मार्केट नीचे से आके हिट किया है तो उस टाइम पे ये वाला, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये 240 नहीं है मेरे भाई, इस बात को समझो, ये यहाँ कहीं पर है उस टाइम पे प्रीमियम। समझ रहे हैं इस बात को? आई होप आप समझ रहे होंगे। तो ये होता है प्रीमियम डिके, जब मार्केट साइडवेज होता है और हमारा जो प्रीमियम होता है अगर हम होल्ड करके बैठते हैं तो वो धीरे धीरे नीचे की तरफ आ जाता है और इस चक्कर में हम करते हैं लॉस। तो ये चीज़ आपको हमेशा देखनी है, जब भी आप निफ्टी या bank nifty में काम कर रहे हैं तो उनके प्रीमियम को वॉच करके रखो कि प्रीमियम किस तरीके से वर्क कर रहा है। अगर nifty bank nifty का चार्ट ऊपर जा रहा है, प्रीमियम अपना नीचे जा रहा है, तो वहाँ पर आप ट्रेड करके कुछ फ़ायदा नहीं करोगे। तो इस चीज़ पे आप लोगों को ध्यान देना पड़ेगा, तब जाके आप एक अच्छा प्रॉफिट बना पाओगे। जब आपको चीज़ देखो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर मार्केट अच्छा खासा बुलिश हुआ, यहाँ पर देखो मार्केट भी बुलिश, प्रीमियम भी बुलिश। अब देखो यहाँ पर मूव कितने पॉइंट का आया है, एक बार नज़र डालोगे तो forty four thousand three twenty three thirty से ऑलमोस्ट हमने forty four thousand five hundred cover किया है, यानी कि डेढ़ सौ पॉइंट से ऊपर। अगर हम यहाँ देखेंगे तो एक सौ सत्तर से लेके तीन सौ साठ, यानी कि ऑलमोस्ट दो सौ पॉइंट, यानी कि सबसे अच्छा प्रीमियम यहाँ पर बढ़ा है कि निफ्टी बैंक कम बढ़ा लेकिन आपका प्रीमियम बहुत ही ज़्यादा बढ़ा है। तो आपको ये चीज़ें समझनी पड़ेंगी कि प्रीमियम की वजह से आपको अगर लॉस हो रहा है तो आप वहाँ से एग्जिट करो, वापस से प्रीमियम जब एडजस्ट हो जाए तब वापस से अपनी एंट्री करो एंड अच्छा प्रॉफिट बनाओ। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। इसीलिए आज मैं बोल रहा हूँ कि लोगों ने ज़्यादा पैसा नहीं बनाया होगा। क्यों? क्यों? एक सेकंड दो, एक सेकंड दो, यहाँ पर देखो एक मिनट, अगर किसी ने पैसा बनाया है तो मैं बताता हूँ कि कहाँ पर बनाया है, ठीक है। मॉर्निंग में यहाँ पर बनाया होगा, उसके बाद इस कैंडल में बनाया होगा, क्योंकि यहाँ पर तो ले ही नहीं पाए होंगे लोग। उसके बाद इस कैंडल में आपको लगता है कि मार्केट इस तरीके से प्रीमियम डिके कर रहा है और एक ही पाँच मिनट की कैंडल ने फुल ऊपर मार्केट चला गया और उसके बाद वापस से प्रीमियम डिके होना चालू हो गया, तो यहाँ पर ट्रैप हुए हैं लोग, ठीक है। यहाँ पर छोटा मोटा प्रॉफिट बना होगा, यहाँ पर छोटा मोटा प्रॉफिट बना होगा, जो असली प्रॉफिट बना है वो यहाँ पर बना है ऑलमोस्ट टू पी एम के बाद, जहाँ पर प्रीमियम भी बहुत शानदार बढ़े हैं, मार्केट भी बहुत शानदार बढ़ा है। लेकिन जो लोग यहाँ लॉस करे, यहाँ लॉस करे, यहाँ लॉस करे, क्या वो यहाँ पर एंट्री करेंगे? वो भी एक क्वेश्चन है। तो ऐसा मत सोचिए कि बहुत कुछ आपसे मिस हो गया है, मिस हो गया हो जाने दो, इट्स ओके, कल वापस मार्केट आएगा, मैं आपको फिर से अपॉर्चुनिटी बताऊंगा, आप फिर से पैसा बनाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको टेलीग्राम पर रहना पड़ेगा। तो इस चीज़ को समझाना मेरा काम था ताकि आप लोग को समझ में आए। लोग कॉल टिप्स के पीछे पड़े रहते हैं कि आ, हम ये बाय कर लो, वो बाय कर लो। आप खुद बाय करो ना, आप निफ्टी bank nifty के चार्ट को रीड करना सीखो। अगर आप वो रीड करना सीख गए तो फिर आपको कुछ भी हार्ड नहीं लगेगा, आपके लिए सब कुछ इजी हो जाएगा। एंड एक और बात बोलूँगा आप लोगों को, अगर आप निफ्टी में काम करते हो तो सौ रुपये के ऊपर वाला प्रीमियम लो, अगर आप bank nifty में काम करते हो तो दो सौ रुपये के ऊपर वाला प्रीमियम लो, मिनिमम इतना लो। एट, चलो bank nifty में आप डेढ़ सौ का भी ले सकते हो कभी-कभी, लेकिन अगर आपको सही तरीके से पैसा बनाना है तो मिनिमम सौ और दो सौ इनके प्रीमियम के ऊपर काम करोगे तो आपका पैसा अच्छा बनता जाएगा। हमारे मेंबर्स पैसे बना रहे हैं, आप देख सकते हो, प्रूफ आपके लिए रोजाना मैं डाल के देता हूं। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है आप मेरे से पूछो। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन करना, इंपॉर्टेंट है चीज़ों को समझना, तब जाके पैसा बनेगा फॉर श्योर आपका। Thank you so much.